अरे भाई, कोई छाता वाता नहीं पकड़ा हुआ मैं, ठीक है? ये अम्ब्रेला sunshade प्रोटेक्शन है गाड़ी windshield के लिए। चलिए मैं जल्दी से आपको दिखाता हूँ। Friends, welcome to Awesome Tech Rider. आज मैं review करने वाला हूँ यूनिक कंपनी के तरफ से यूनिक car sunshade zero two, इसका मॉडल नंबर है। और ये सिर्फ sunshade नहीं है, ये बेसिकली एक windshield umbrella sunshade है, ठीक है? ये कैसे काम करता है मैं आपको दिखाता हूँ। इसको ओपन कर लेते हैं, यहाँ पे इसका कवर मिल जाता है आपको, और ये प्रोडक्ट इटसेल्फ है। एक स्ट्रैप मिल जाता है बाइंडिंग का, इसको जस्ट आपको ओपन करना है और जैसे आप अम्ब्रेला को ओपन करते हैं ठीक उसी तरह से इसको ओपन करना पड़ेगा। ये नीचे वाला जो पार्ट आप देख रहे हैं, पहले आपको थोड़ा खींचना पड़ेगा और ये ओपन करने से कुछ इस तरह से लगता है। ओके, तो देखिए कितना ये चौड़ा है, पूरा windshield तक ये कवर कर लेगा आराम से। और इसका बिल्ड क्वालिटी मैं आपको दिखाता हूँ अभी। अंदर में जो रॉड्स आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये टोटली मेटल का है, कहीं पे कोई प्लास्टिक नहीं है। यहाँ पे आपको नॉब मिलता है इसको बंद करने के लिए, ये ओपन हो गया और इसको बंद करने के लिए इस नॉब को आपको दबाना है, जैसे नॉर्मल अम्ब्रेला में होता है। ये आपका बंद हो गया, ठीक है। सिर्फ प्लास्टिक में आपको ये हैंडल बार मिल जाता है, जिसका बेसिकली कुछ काम तो नहीं है, बस यही प्लास्टिक का है, बाकी पूरा मेटल का है। प्रोडक्ट क्वालिटी और स्टिचेस का अगर बात करूँ तो काफ़ी बेहतरीन है, एकदम टॉप क्वालिटी का इसको आपको मिलता है। और आप इसमें रिफ्लेक्शन देख सकते हैं दोस्तों, कितना बढ़िया रिफ्लेक्शन आपको मिलता है। और ये रिफ्लेक्शन बहुत काम में आता है कोई भी सनलाइट या लाइट को रिफ्लेक्ट करने के लिए या कोई भी हीट को रिफ्लेक्ट करने के लिए, क्योंकि फिजिक्स कहता है जितना शाइनी और रिफ्लेक्टिव सरफेस रहेगा उतना हीट और लाइट को वो रिफ्लेक्ट करेगा, उसको एब्जॉर्ब नहीं करेगा। और अगर कुछ ब्लैक सरफेस रहता है तो वो ऑब्वियसली हीट को एब्जॉर्ब करेगा। ये जो अम्ब्रेला sunshade है, गाड़ी का अंदर का जो टेम्परेचर है ये ड्रॉप कैसे करता है ये थोड़ा मैं आपको समझा देता हूँ। देखो सामने का जो windshield जो एरिया आप देख रहे हैं, ये एकमात्र एरिया है गाड़ी के अंदर में हीट या लाइट एंट्री करने के लिए सबसे लार्जेस्ट एरिया है। ओके, तो सूरज से जो हीट वेव जो आता है वो शॉर्ट वेव का होता है और ग्लास को इजीली वो पेनिट्रेट कर सकता है और अंदर वो हीट चला जाता है। अंदर में जो मटेरियल आप यूज़ करते हैं, जैसे ये आ, सीट कवर हो गया, हैंडल का कवर हो गया, ये पीवीसी मटेरियल हो गया, जितना भी है अपना अपना एक मटेरियल हीट को एब्जॉर्ब करने का अलग अलग अपना एक प्रॉपर्टी रहता है। और ये हीट को एब्जॉर्ब करने के बाद जब ये हीट को रेडिएट करते हैं तो इसका जो वेवलेंथ होता है ये लॉन्ग वेवलेंथ होता है और इसी लॉन्ग वेवलेंथ के लिए कांच से हीट निकल नहीं पाता है। इसीलिए गर्मी के टाइम में अगर बाहर में टेम्परेचर 40 डिग्री सेंटीग्रेड है, गाड़ी के अंदर में अगर आप एक घंटे के अंदर बाद जाते हो तो अंदर में आपको शायद 60 टू 65 सेंटीग्रेड टेम्परेचर आपको मिल सकता है। ये टेम्परेचर बहुत ही अनकंफर्टेबल है कोई भी पैसेंजर के लिए, कोई भी आदमी के लिए, और बच्चों के लिए तो बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल है। तो इससे बचने के लिए ये जो सामने जो windshield आप देख रहे हैं, इस एरिया को आपको ढकना बहुत ज़रूरी है। अब आप सोचेंगे कि ये तो कोई भी चीज़ से मैं कर सकता हूँ, कोई भी मैं यहाँ पे टावल को लगा सकता हूँ या कोई भी ऑब्स्टिकल में करने से मेरा काम हो जाएगा, बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पे आपको ऐसा कुछ देना पड़ेगा जो सन हीट को रिफ्लेक्ट कर पाए, ठीक है। इसके लिए सिल्वर और व्हाइट कलर सबसे बेस्ट है। दिखाता हूँ इसको फिटिंग कैसे करना पड़ेगा। ओके, तो सामने जो windshield है, अंदर की तरफ में अगर आप कोई मोबाइल होल्डर लगा है, जैसे मेरा दो मोबाइल होल्डर लगा हुआ था, उसको पहले आपको ओपन करना पड़ेगा, नहीं तो ये ठीक से बैठेगा नहीं। फर्स्ट पॉइंट ये है। डैश कैम अगर इंस्टॉल है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि डैश कैम बाहर की तरफ में रहेगा और इसको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। तो इसको जस्ट आपको ओपन करना है कुछ इस तरह से, अंदर में आपको ऐसे डालना है इसको इस तरह से, और इसको ओपन कर देना है, ठीक है। ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे एक वेलक्रो स्ट्रैप आपको देखने को मिलेगा, ये वाला, ठीक है। ये वाला जो कटिंग पार्ट आप देख रहे हैं, यहाँ से आपका जो I R V M है ये पास थ्रू हो जाएगा कुछ इस तरह से। बहुत ही आसान है इसको इंस्टॉल करना। यहाँ पर जो वेलक्रो है अंदर में, ये जो स्ट्रैप है बैक साइड से आके ये यहाँ पे चिपक गया, बस, ठीक है। ये यहाँ पे लॉक हो जाने के बाद दो एंड जो आप देख रहे हैं इसको आपको थोड़ा पुश करना पड़ेगा अंदर की तरफ। आपको कुछ इस तरह से देखने को आपको मिलेगा। और यहाँ पे जो सामने जो windshield जो है टोटली रिफ्लेक्टिव इन नेचर हो चुका है। जो भी हीट वेव यहाँ पे आएगा टोटली ये रिफ्लेक्टिव सरफेस से ये रिफ्लेक्ट हो जाएगा और अंदर के तरफ जो टेम्परेचर है उतना राइज नहीं कर पाएगा जितना होना चाहिए। देखिए दोस्तों, यहाँ पे क्लियरली आपको चीज़ बता रहा हूँ, ये चीज़ यूज़ करने के बाद टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हद तक कंट्रोल में आ जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि अंदर में हीट जनरेट नहीं होगा, हीट होगा क्योंकि और भी बहुत सारा पैरामीटर्स है, जैसे जो मेटल जो सरफेस है ऊपर के ऊपर के तरफ, वहाँ से भी हीट अंदर की तरफ रेडिएट होता है, और साइड में जो windshield है वहाँ से भी आप जो ग्लासेस जो है वहाँ से भी होता है, बैक साइड का जो windshield है वहाँ से भी होता है। तो ये सब एरिया कवर करना भी बहुत ज़रूरी है। तो फ्रंट जो एरिया है काफ़ी बड़ा एरिया है, इसीलिए आपका टेम्परेचर भी काफ़ी हद तक, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि कंट्रोल होगा। तो दोस्तों अम्ब्रेला sunshade प्रोडक्ट के ऊपर अगर ये ऑनेस्ट review आपको पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को SCRIBE कर लीजिए, क्योंकि इसी टाइप का प्रोडक्ट review मैं आपके पास लाते रहूँगा और ऑनेस्टली बताऊंगा कि वो कैसा कहाँ परफॉर्म करती है। और अगर ये प्रोडक्ट आप लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका मैं बाय लिंक में दे दिया हूँ, वहाँ से क्लिक करके परचेस कर सकते हैं। Thanks for watching Awesome Tech Rider and keep watching Awesome Tech Rider.